हेलो गाइस, कैसे आप सब लोग? Welcome back to another game play video. तो यार आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि यार आज हम बनाने वाले हैं एक dog house. जी हाँ guys, dog house. Dog house के लिए मैंने जगह क्लियर कर रखी है, तुम लोग ये से, ये देख सकते हो। ये है वो जगह जहाँ पे हमारा dog house बनाने वाले हैं। और यार ये वीडियो एक ट्यूटोरियल वीडियो भी है, तो यार तुम भी बना सकते हो देख देख के। देखो यार बनाना स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले हमें लगाने होंगे वाइट कंक्रीट के ब्लॉक। ठीक है गाइस, हमें वाइट कंक्रीट के ब्लॉक चार ब्लॉक लगाने हैं ऐसे ऐसे करके, ऐसे मैं लगा रहा हूँ जैसे तुम वीडियो में देख सकते हो। तुम्हें भी ऐसे ऐसे लगाने हैं, दो का गैप तुम्हें बीच में छोड़ना है, उसके बाद तुम्हें लगा देने हैं और कंक्रीट ब्लॉक, और इसको तुम्हें छः छः ब्लॉक और ऊपर लेना है, मतलब एक नीचे वाला और ऊपर छः और लेना है। तुम्हारे टोटल हो जाएंगे सात, सात ब्लॉक तुम्हें इसको ऊपर लेना है। सात नहीं तुम छः भी ले सकते हो, तुम्हारी मर्जी है यार। मैंने सात लिया है क्योंकि मुझे सात लाइट एकदम ठीक लग रही थी। तो यार ये देखो इसकी लेग्स तैयार हो चुकी हैं। अब हम इसके गले पे बनाने वाले हैं एक पट्टा। जी हाँ गाइस, जो उसका कॉलर होता है हम वो बनाने वाले हैं। तो गाइस यहाँ पे मुझे कुछ ऐसे ब्लॉक लगाना है, इसके बिल्कुल एज पे इसके ब्लॉक लगाना है। तो गाइस अब तुम्हें इसको आठ आठ ब्लॉक कर देना है, हर तरफ से एक स्क्वायर बनाना तुम्हें आठ बाय आठ का। देखो गाइस जैसे मैं बना रहा हूँ वैसे ही एकदम परफेक्ट आठ बाय आठ का स्क्वायर बनाना है। देखो गाइस सात ये हो गए और एक नीचे वाला आठ, आठ ब्लॉक यहाँ पे भी हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात और एक लास्ट वाला ब्लॉक, तो हो गए आठ। अब मुझे इसको गाइस यहाँ पे कनेक्ट कर देना है दोनों को आपस में। ओके तो गाइस आठ बाय आठ का स्क्वायर बन के एकदम रेडी हो चुका है, तुम देख सकते हो। अभी तुम्हें ये डॉग की तरह नहीं लग रहा होगा, लेकिन थोड़ी ही देर में तुम्हें ये डॉग की तरह लगने लगेगा। अब तुम्हें गाइस इस वाले ब्लॉक के अंदर की तरफ ब्लॉक लगाना है। ये जो हमने इसका कॉलर बनाया है इसके अंदर की तरफ तुम्हें ब्लॉक लगाना है। मैं तुम्हें दिखा देता हूँ कैसे लगाना है। ये देखो गाइस तुम्हें ऐसे ब्लॉक लगाना है, तुम्हें इसको भी पूरा स्क्वायर बना देना है, लेकिन इसके अंदर की तरफ से जैसे तुम देख सकते हो जैसे मैं बना रहा हूँ वैसे ही तुम्हें भी बनाना है। तो गाइस स्क्वायर बन के रेडी हो चुका है और मैंने स्क्वायर को दो दो ब्लॉक और आगे किया, मतलब टोटल तीन ब्लॉक का स्क्वायर बनेगा ये। देखो गाइस एक दो तीन। और गाइस अब तुम्हें इसको आगे से कर देना है बंद, जैसे मैं कर रहा हूँ वैसे ही तुम्हें इसको पूरा बंद कर देना है, कोई डेकोरेशन यहाँ पे करने की ज़रूरत नहीं है, इसको पूरा ही बंद कर देना है हमने, सिंपल एक ही ब्लॉक से, वाइट ब्लॉक से। देखो गाइस अब तुम्हें थोड़ा बहुत कुत्ते की डॉग की तरह लगने शुरू हो गया होगा। तो गाइस अब हमें यहाँ पे लगाना है black concrete. Guys black concrete तुम्हें लगाना है दो दो ब्लॉक, एक लेयर लगानी है दो ब्लॉक आगे करके, उसके ऊपर तुम्हें लगाना है वाइट टेराकोटा, उसको भी तुम्हें दो लेयर लगानी है उसकी, एक ब्लॉक आगे करके, जैसे तुम वीडियो में देख सकते हो। और गाइस तुम्हें बीच वाले दो ब्लॉक तोड़ने हैं क्योंकि वहां पे बनने वाली है हमारे डॉग की नोज। देखो गाइस अब तुम्हें लग रहा होगा कि भाई ये डॉग है। अब हम बना देते हैं गाइस इसकी आंख।
आँखें भी इसकी बन चुकी हैं। अब गाइस रह चुके हैं इसके सिर्फ़ ईयर्स। गाइस अब ये एकदम डॉग की तरह लगने शुरू हो चुका है। अब हमें इसकी बॉडी बनानी है पीछे की, बस और कुछ नहीं। और फिर इसके अंदर डेकोरेशन करनी है। डेकोरेशन भी मैं तुम्हें दिखा दूँगा मैंने कैसे कैसे किया, तुम भी वैसे ही करना चाहते हो तो कर लिया करो यार। ये देखो गाइस मतलब एकदम प्यारा हमारा डॉग लग रहा है। अब हम इसके पीछे की तरफ़ से इसको एक्सटेंड करने वाले हैं, क्योंकि यार इसके अंदर भी रूम बनने वाला है। तो गाइस इसको तुम्हें छः या सात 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 ब्लॉक मैंने लिया है, तुम आठ भी ले सकते हो। आठ ब्लॉक तुम्हें इसको एक्सटेंड करना है और पूरा इसको कवर कर देना है, पूरा इसका स्क्वायर बना देना, आठ ब्लॉक का लंबा सा स्क्वायर बना देना। ठीक है आठ ब्लॉक तुम्हारी उसकी लेंथ रहेगी और ब्रेथ यार जितनी उसकी है उतनी ही इसकी भी रहेगी। ब्रेथ भी इसकी आठ ही रहने वाली है क्योंकि उसकी भी आठ ही है। तो मैं स्क्वायर को पूरा फिल कर लेता हूँ, उसके बाद मैं तुम लोग को दिखाता हूँ। तो गाइस जैसे मैंने फिल किया एकदम वैसे ही फिल करना, नहीं तो तुम्हारा एकदम थोड़ा बहुत गलत हो सकता है। तो गाइस ये देखो ऐसे ऐसे तुम्हें फिल करते जाना, पूरा फिल कर लेता हूँ, उसके बाद मैं तुम लोग को दिखाता हूँ। ओके तो गाइस मैंने लगभग सारा कुछ फिल कर लिया होगा, अब तुम्हें समझ आ रहा होगा कि मैं तुम्हें कैसे फिल करने के लिए बोल रहा था। और गाइस तुम देख सकते हो मेरा फिल होने ही वाला है लगभग, बस थोड़ी सी जगह रह चुकी है। ओके तो गाइस ये भी हमारा पूरा फिल हो चुका है। अब हमें इसके इसके पीछे का पार्ट बनाना है। देखो गाइस ये भी बन चुका है। मैं सोच रहा हूँ कि इसको एक एक ब्लॉक और एक्सटेंड कर दे, क्योंकि मुझे थोड़ा छोटा लग रहा है। वैसे रहने ही देते हैं यार, क्योंकि फिर ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो गाइस अब हम इसको ऐसे करके इधर भी ब्लॉक लगाने हैं, इसको भी हमें पूरा स्क्वायर बनाना है। इसको भी हम ले जाएँगे कोई छः सात ब्लॉक तक, इसको भी हमने लेना है। ठीक है ऐसे ही पूरा स्क्वायर बनाना है मुझे। जैसे हमने इसका बनाया है वैसे ही हमें इसका भी बनाना है। हमने आगे बनाया वैसे ही हमें पीछे बनाना है। ठीक है गाइस, अब मुझे इसको भी थोड़ा बहुत आगे कर लेना है। एक दो तीन चार पाँच छः, छः ब्लॉक मुझे बहुत लग रहे हैं, इनफ लग रहे हैं। तो गाइस छः छः ब्लॉक में आगे लिया है, फिर हम देख लेंगे अगर ठीक रहेगा तो हम ठीक रहेगा तो ठीक है यार, अगर थोड़ा छोटा लगेगा तो हम और ब्लॉक बड़ा कर लेंगे इसको। तो गाइस सारी जगह ब्लॉक लगा लेते हैं। यार तुम्हें भी बनाना तो ऐसा ही बनाना, मुझे तो बहुत बढ़िया लगा था जब बन गया है। ओके तो गाइस ये काम भी हो चुका है, मैंने बना लिया है उसको पूरा। तो गाइस अब हम बनाने वाले हैं इसकी टेल। टेल के लिए यार तुम्हारा जो स्ट्रक्चर बना है उसके तुम्हें पीछे से बिल्कुल ऐसे तुम्हें इसको तीन ब्लॉक तुम्हें आगे लेना है टेल के लिए, एक दो तीन। और टेल से ही यार हमारा रास्ता भी होने वाला है इसके अंदर जाने का। तो गाइस ऐसे तुम्हें इसको नीचे की तरफ कर देना है। अब तुम चाहो जितने मर्जी ब्लॉक नीचे कर ले, लेकिन जो टेल होती है वो उसके शरीर से थोड़ा नीचे ही आएगी, तो इसलिए उसको थोड़े शरीर से नीचे ही करना यार।
वो तो गाइस टेल लगभग हमारी बनने ही वाली है, बस थोड़ा सा और टाइम लगेगा, टेल हमारी बन जाएगी। ये देखो गाइस हमारी टेल लगभग लगभग बस थोड़ा सा काम रह गया है और हमारी टेल भी तैयार हो जाएगी। ओके तो गाइस टेल भी बन के रेडी हो चुकी है, तुम देख ही सकते हो टेल भी बहुत बढ़िया लग रही है। अब तुम इसको यहाँ से भी कवर करना चाहो तो कर सकते हो, नहीं करना चाहो तो नहीं कर सकते हो, ठीक है यार। अब हमें इसकी बनानी है। आप तुम सोच रहे हो यार इसमें कुछ तो कमी है, इसमें कमी है पीछे वाली लेग्स की। तो यार पीछे वाली लेग्स हम बना देते हैं, जैसे हमने आगे वाली लेग्स बनाई है बिल्कुल सेम टू सेम वैसे ही पीछे वाली लेग्स बनानी है। यार कुछ ज़्यादा मुश्किल नहीं है ये ये बनाना। मेरे को पहले स्टार्टिंग में बहुत मुश्किल लग रहा था, लेकिन यार जब मैंने बनाने का ट्राई किया तो ये बहुत ईजी हो गया मेरे लिए। देखो गाइस कितना ईजी है, मतलब सिंपल सा स्ट्रक्चर है यार, कुछ ज़्यादा मुश्किल नहीं है। बस जैसे स्टेप्स में मैंने बनाया है वैसे स्टेप्स में तुम भी बनाना, बहुत बढ़िया बनने वाला है यार तुम्हारा भी। और गाइस सबसे बुरी चीज़ जो मुझे लगती है ना, जब गलती से हम कोई ब्लॉक तोड़ देते हैं ना, वो चीज़ मुझे बहुत बुरी लगती है भाई, बहुत गुस्सा चढ़ता है अपने ऊपर ही। तो गाइस यार इसको भी पूरा तुम्हें वैसे ही सेम टू सेम फिल कर लेना, कुछ ज़्यादा डेकोरेशन वेकोरेशन हमने बाहर से नहीं करनी, डेकोरेशन हमने अंदर से करनी, क्योंकि अंदर से बाहर के ऊपर बाहर से डॉग के ऊपर कोई भी डेकोरेशन नहीं होती है अगर तुम असली Minecraft के डॉग को देखो तो। तो गाइस ये डॉग स्ट्रक्चर हमारा पूरा बन के रेडी हो चुका है। अब मैं यहाँ पे बना लेता हूँ सीढ़ियाँ। अब मैं इसको नीचे इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे मुझे स्टेयर्स लगानी है ऊपर जाने के लिए। तुम लोग चाहो तो स्टिकी पिस्टन और स्लाइम का यूज़ करके भी ऊपर जा सकते हो। मैं तुम्हें एक बारी दिखा देता हूँ कि हमारा डॉग कैसा लग रहा है। तुम देख सकते हो गाइस पूरा डॉग हमारा बन के रेडी हो चुका है। बस हमें इसके अंदर डेकोरेशन वगैरह करनी है बस, और कोई काम हमारा नहीं रहता है। तो यार स्टेयर भी लगा देता हूँ, जल्दी से जाते हैं और इसके अंदर स्टेयर लगाते हैं। स्टेयर गाइस मैंने यहाँ से उठा लिया, तो यार स्टेयर स्टेयर लगाना हम स्टार्ट करते हैं। और तो गाइस स्टेयर वगैरह मैंने लगा दिया, मैं अपने डॉग के अंदर आ चुका हूँ। यार यहाँ पे मुझे लगानी है एंड्रॉयड, तुम्हारी मर्जी तुम यूज़ करना चाहो तो कर सकते हो, नहीं करना चाहो तो नहीं कर सकते हो। वैसे यार इससे डेकोरेशन बहुत बढ़िया होती है तो इसलिए मैंने इसका यूज़ किया है। मुझे तो बहुत बढ़िया लगा यार, तुम्हें कैसा लग रहा है कॉमेंट्स में ज़रूर बताना। तो गाइस ये देखो, ये ऐसी सी हमारी डेकोरेशन बन जाएगी। अब हम यहाँ पे थोड़ी बहुत खिड़कियाँ बनाने वाले हैं। खिड़की के बीच में क्या लगता है भाई, कांच। अब मैं वाइट कांच लगा रहा हूँ क्योंकि हमारा ये जो डॉग है वो अंदर से खोखला था, मतलब वो अंदर से दिखता थोड़ा ना उसके ऑर्गन्स, तो इसलिए हम इसको थोड़ा वाइट वाइट ग्लास में इसका यूज़ करने वाला हूँ ताकि ये थोड़ा ट्रांसलूसेंट हो जाए, ट्रांसपेरेंट की जगह। ओके तो गाइस एक साइड मैंने ग्लास लगा दिया, दूसरी साइड भी मुझे सेम सेम वही करना है, सेम ग्लास लगाना है जैसे मैंने इस तरफ लगाए थे। देखो गाइस एकदम सीध में लगाने हैं तो ये अच्छे लगेंगे, आमने सामने होंगे तो अच्छे लगेंगे, ऐसे अगर अलग अलग लगा देंगे तो वो अच्छे नहीं लगने वाले। तो गाइस ये भी मैंने लगा दिया। और गाइस खिड़की से हमारा सामने मॉडर्न हाउस भी दिख रहा है। और गाइस यहाँ पे सामने एक क्रीपर भी खड़ा है, मैंने उसको देख लिया है। वो देखो गाइस सामने खड़ा है ये क्रीपर, चल रही ऐसी की तैसी।
यार थोड़ा सा अंधेरा हुआ नहीं कि Minecraft में मॉब स्पॉन होना शुरू हो जाते हैं। तो गाइस ये बेड भी रेडी हो चुका है, ये वाला बेड भी एकदम बन के रेडी हो चुका है। और गाइस अब हम बनाने वाले हैं पर्दे। पर्दे कैसे बनाने हैं मैं तुम्हें सिखा देता हूँ यार। कुछ लोगों को बनाने आते भी होंगे लेकिन कुछ को नहीं आते होंगे यार, जो मेरे जैसे लोग हैं उनको नहीं आते होंगे। तो यार तुम लोगों को मैं सिखा देता हूँ, तुम्हारा भाई तुम्हारे लिए बैठा है यार, मैं तुम्हें सिखा दूंगा। ये देखो यार, यहाँ से तुम्हें वाइट डाई, तू घुस जा मेरे अंदर, पहले तू घुस ले मेरे अंदर। यार एक क्रीपर बहुत दिमाग ख़राब करते हैं, अगर मैं सर्वाइवल में बना रहा होता अभी तक इसने इसको पूरा ब्लास्ट कर देना था। तो गाइस सबसे पहले तुम्हें लेना है वाइट बैनर, साथ में तुम्हें लेनी है रेड डाई, रेड डाई लेनी है और तुम्हें ये वाला पैटर्न यूज़ करना है, मुझे इस पैटर्न का नाम नहीं पता। और उसके बाद तुम्हें ये वाला पैटर्न यूज़ करना है। अब तुम्हें इसके अंदर ये, ये शेड वाला पैटर्न यूज़ करना है। तो गाइस ये हमारा बन के रेडी हो चुका है। तुमने बनाना होगा तो तुम भी ऐसे ही बना लेना यार। अब मैं इसको बैनर को यहाँ पे लगा देता हूँ, जो हमारा एकदम पर्दे की तरह लगने वाले हैं, जो कर्टन होते हैं घर के उसकी तरह ये लगने वाले हैं। तो गाइस ये एकदम कर्टन की तरह ही लग रहे हैं, मुझे तो बहुत बढ़िया लगे यार, तुम्हें कैसे लगे मुझे ज़रूर बताना। तो गाइस अब मैं यूज़ करने वाला हूँ लालटेन का। लालटेन में लगाने वाला हूँ यहाँ पे, यहाँ पे मैं दोनों तरफ लालटेन लगाने वाला हूँ। पहला रूम जो बनेगा वो थोड़ा सिंपल सा होगा। और गाइस अब मुझे चाहिए कारपेट, रेड कारपेट मैं यूज़ करने वाला हूँ। इसको मैं यहाँ यहाँ पे लगाने वाला हूँ, ऐसे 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 और ऐसे नहीं, हाँ ऐसे, एक एक का गैप, एक दो दो ब्लॉक का गैप छोड़ के हम लगाने वाले हैं। और गाइस यहाँ पे मैं सोच रहा हूँ सी पिकल लगाऊँ तो कैसा लगेगा देख लेते हैं। सी पिकल गाइस मुझे इतना बढ़िया लग रहा है, मैं सोच रहा हूँ यहाँ पे फ्लावर पॉट लगाऊँ, उसके बीच में मैं पॉपी वाला फ्लावर लगाऊँ जो वो ड्रॉप करता है, आयरन कॉलम ड्रॉप करता है। वैसे यहाँ अलग अलग जगह पे लगे भी होते हैं, या फिर हम लगा लेंगे लालटेन, तीनों में से जो अच्छा लगेगा हम वो यूज़ करने वाले हैं। तो गाइस सबसे पहले मैं लगा के देख लेता हूँ यहाँ पे पॉपी फ्लावर पॉट के अंदर डाल के। तो गाइस पॉपी फ्लावर ही बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है, तो मैं सोच रहा हूँ पॉपी फ्लावर ही लगा लेते हैं। तो गाइस अब हम आ चुके हैं अपने नेक्स्ट रूम में, जो है हमारे डॉग का फेस। अब गाइस यहाँ पे डेकोरेशन कर लेते हैं। यहाँ पे डेकोरेशन मैं थोड़ी बहुत दिखा दूंगा, थोड़ी बहुत यार मैं तुम्हें नहीं दिखा पाऊंगा क्योंकि यार ऐसी वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबी हो जाएगी। तो यार थोड़ी बहुत डेकोरेशन तुम अपने हिसाब से कर लेना अगर तुम्हें करनी होगी तो। वैसे मैं तुम्हें दिखा दूंगा कि मैंने कैसे कैसे की है, तो तुम भी वैसे अगर करना चाहो तो कर सकते हो, तुम्हारी अपनी मर्जी है, तुमने जैसी मर्जी करनी है तुम कर सकते हो। तो गाइस यहाँ पे मैं एंड्रॉयड लगाने वाला हूँ कुछ इस तरीके से, बहुत बढ़िया इसका मुझे डिज़ाइन लगा। और गाइस जैसे हमने रूम की स्टार्टिंग में किया था वैसे ही हमें यहाँ पे भी करना है, पूरा इसको बना देना जैसे हमने स्टार्टिंग में बनाया था वैसा अभी लग जा। ये यार एंड्रॉयड लगाने का भी बहुत चक्कर होता है, बहुत मुश्किल से लगती है ये। जैसे देखो ये साइड पे लग गई, वैसे इसको लगाना मुझे बहुत मुश्किल लगता है तो इसलिए मेरे से लगती नहीं है। ओके गाइस यहाँ पे मैंने एंड्रॉयड लगा दिया। अब हमें डॉग के फेस के अंदर थोड़ी बहुत डेकोरेशन करनी है, उसके लिए मुझे लगेगा आयरन ट्रैप डोर, एक मुझे लगेगा, दो मुझे लगेंगे आर्मर स्टैंड, और मुझे चाहिए होगा वाइट शल्कर बॉक्स।
तो गाइस शलकर को हम एकदम अलमारी टाइप से यूज़ करने वाले हैं। ये देखो गाइस यहाँ पे मैंने शलकर लगा दी, यहाँ पे भी शलकर। और गाइस अब मुझे यहाँ पे लगाने हैं, यहाँ पे मैं लालटेन का यूज़ करने वाला हूँ। और गाइस यहाँ पे मैं ट्रैप डोर लगाने वाला हूँ। अब मुझे यहाँ पे लगाने हैं आर्मर स्टैंड, ठीक है गाइस। अब मैं तुम्हें बनाऊँ, अब मैं तुम्हें बताऊंगा कि तुम बैनर से शीशे, शीशे टाइप का डिज़ाइन कैसे बना सकते हो। तो गाइस शीशा हम बनाने वाले हैं जो हम यहीं पे लगाएंगे। ये हमारा ड्रेसिंग रूम होगा। गाइस उसके लिए तुम्हें चाहिए होगी ब्लैक डाई और लाइट ब्लू डाई, और चाहिए होगा तुम्हें लूम। अबे गाइस मैं बैनर ही भूल गया, बैनर ले लेते हैं यार। बैनर मुझे मिल जाएगा यहाँ पे सबसे नीचे जाके। मुझे चाहिए होगा यहाँ इसके लिए भी वाइट बैनर। वाइट बैनर सबसे ज़्यादा काम आने वाला है यार। तो गाइस सबसे पहले तुम्हें यहाँ पे ऐसा बनाना है जो सबसे पहला डिज़ाइन होता है। उसके बाद तुम्हें ब्लू डाई का यूज़ करना है और तुम्हें ऐसा बनाना है। तो गाइस ये देखो तुम्हें ऐसा सा कुछ बना लेना। उसके बाद तुम्हें दोबारा से ब्लैक डाई यूज़ करके सबसे पहले जो हमने यूज़ किया था उसको यूज़ करना है। तो गाइस हमारे शीशे वाले बैनर बन के रेडी हो चुके हैं, एकदम मिरर की तरह लगने वाले हैं ये। देखो गाइस हमारे मिरर वाले बैनर भी बन के रेडी हो चुके हैं, ये भी बहुत प्यारे लग रहे हैं। अब मुझे यार यहाँ पे चाहिए होगा थोड़ा बहुत आर्मर, जो हमने आर्मर स्टैंड जो रखे हैं उनको हमें आर्मर वगैरह लगाने होंगे। तो ओके गाइस सारी सारी डेकोरेशन हो चुकी है। मैं तुम्हें इसकी लुक दिखा देता हूँ ये कैसा लग रहा है सारी तरफ से। बहुत प्यारा लगा यार मुझे तो। तुम्हें कैसा लगा मुझे कमेंट्स में जाके ज़रूर बताना। यार ये देखो कितनी बढ़िया इसकी लुक आ रही है यार, मुझे तो बहुत बढ़िया लग रहा है ये। और गाइस अब मैं तुम्हें अंदर से भी दिखा देता हूँ मैंने कैसी कैसी डेकोरेशन की है। तुम्हें करनी होगी तो तुम भी वैसे ही कर लेना। तो चलते हैं यार अंदर। ओके तो गाइस अंदर मैं पहुंच चुका हूँ। पहले रूम की डेकोरेशन तो मैंने तुम्हें दिखा ही दी थी, फिर भी एक बार ही देख लो यार मैंने कैसे कैसे की है। अबे यार ये कारपेट कैसे लग गया। ओके तो गाइस ये है पहले रूम की डेकोरेशन जो मैंने तुम्हें दिखा दी थी करके। और गाइस अब चलते हैं हम दूसरे रूम की तरफ। ये देखो गाइस यहाँ पे एक आर्मर स्टैंड खड़ा है, यहाँ पे शलकर बॉक्स, यहाँ पे छोटी सी मैंने डेकोरेशन ऐसे ही बना रही है। और यार बहुत प्यारी लग रही है। छोटी छोटी डेकोरेशन अगर तुम करते रहो तो बहुत प्यारी लगती है। तो बस यार आज की इस वाली वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूँ तुम्हें अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।